हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे गाइस। तो जस्ट अभी अभी मैंने एक makeup लुक क्रिएट किया, इसके बाद आपको तो पता ही है कि सारा प्रोसेस थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। तो मैं गई कमेंट कमेंट देखने, मैंने कहा चलो रिप्लाई कर देती हूँ जब तक खाली बैठी हूँ। वहाँ पर जब मैं पहुँची कमेंट का रिप्लाई करने के लिए, कुछ लोग यार हाथ धोकर पीछे पड़ जाते, इतने ज़्यादा पीछे पड़ जाते हैं, ना चाहकर भी वीडियो बनानी पड़ जाती है। लोग हमेशा किसी एक टॉपिक को लेके चलेंगे, फिर दूसरी टॉपिक को लेके चलेंगे, फिर तीसरी टॉपिक को लेके चलेंगे। हम यूट्यूबर करें तो करें क्या? अगर एक चीज़ बनाते हैं उस पर लोग उंगली उठाते हैं, दूसरी चीज़ बनाते हैं उस पर उंगली उठाते हैं। आज मैंने जो makeup लुक क्रिएट किया, हो सकता है उस पर भी बवाल हो। तो मैं आपको बता दूं कि जो मैंने अपना घर दिखाया था उस पर मैंने लिखा था कि मेरी छोटी सी कुटिया देख लीजिए आप लोग, ऐसे करके कुछ टाइटल था। और पहली बात तो मैं ये बता दूं कि मैं किसी का टाइटल नहीं चुराती हूँ। वैसे अधिकतर कोई यूट्यूबर टाइटल नहीं चुराता है, जो उनका मतलब कि जो वो वीडियो में बोले रहते हैं वही वो टाइटल लिखते हैं, या जो कुछ ऐसी बातें होती है वो टाइटल लिखते हैं। तो सेम प्रोसेस मेरा है, जो मैं या वीडियो में बोलूँगी या मुझे आप लोगों से बोलना होगा वही मैं टाइटल लिखती हूँ। किसी का टाइटल चुरा के अगर वो वीडियो पोस्ट करोगे तो लोग कहेंगे ये लोग टाइटल लिखी है और ऐसा कुछ तो है नहीं। तो वो सब हमें पता है, हम जानते हैं, तो आप लोग ऐसा ऐसी बातें क्यों करते हैं? मैं बता दूं कि जो मैंने देखिए मेरी प्यारी सी कुटिया ऐसी करके मैंने कुछ लिखा था। अभी इससे कुछ दिन पहले दी ने भी वीडियो अपलोड की है, अपलोड की है, उसमें लिखा है कि देखिए मेरी कुटिया, उन्होंने कुटिया भी उन्होंने भी कुटिया करके लिखा हुआ। और एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं कि जो मेरी वीडियो गई है वो दी के दी से पहले गई है, दी की वीडियो बाद में गई है। तो अब आप बताओ कि मैं टाइटल कहाँ से चुराऊंगी? ठीक है, ये रही टाइटल की बात, चुराने की बात। अब आपको समझ में आ गया होगा, आप जाकर चेक करो किसकी वीडियो पहले गई है, इससे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और मैं किसी का टाइटल नहीं चुराती हूँ। दूसरी बात, आप लोग makeup या बोल रहे हो कि आप प्रिया दी का makeup पूरा कॉपी करती हो, पूरा उन्हीं के जैसे करती हो, कुछ अपना करके दिखाओ, कुछ अपनी मेहनत करो, जैसे वो करती हैं वैसे करती हो। डियर, एक चीज मैं आपको बता दूं, फाउंडेशन, सीरम, प्राइमर ये सभी लोग लगाते हैं। जितने भी makeup वाले हैं, यूट्यूबर है makeup वाले, जितने भी यूट्यूबर makeup वाले हैं वो सभी इस तरह का स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं। सीरम, मॉइस्चराइजर, प्राइमर, फाउंडेशन सभी प्रोडक्ट वो लोग लगाते हैं। ऐसा कोई नहीं है कि पहले जो फाउंडेशन लगा ले, पाउडर लगा ले, फिर बाद में सीरम, पाउडर, सीरम और मॉइस्चराइजर लगाए।
गिलास दे आना। एक गिलास।
अब बताइए, अगर आप में से कोई makeup करता है तो ऐसा करता है क्या?
तो तुम तो चुप रहो।
तो आप ये बताइए कहाँ से हम चुराएंगे? और एक बोलती है कि प्रोडक्ट भी भाई, यार ये बताइए प्रोडक्ट तो सेम रहेगा ना, कोई स्पेशल ऑर्डर देके मैं अपना प्रोडक्ट बनवाऊंगी? आप बता दो। अभी मैंने काश्मीरी makeup लुक क्रिएट किया, उस पर बोल रहे तू प्रिया दी की कॉपी करती है, उन्हीं का makeup लुक उठाकर खुद उनको करती है, वैसे सेम करके दिखा। आप मुझे बताओ प्रिया दी के चैनल में कहाँ पे उन्होंने काश्मीरी makeup लुक किया है? आप बता दीजिए। मैं उनकी वीडियो देखती हूँ, मैंने तो नहीं देखा कहीं पर कि उन्होंने काश्मीरी makeup लुक किया है और मैं उठा के अपने वीडियो में डाल दी हूँ। ऐसा जितने यूट्यूबर उनको जानते हैं, आप बताएं उन्होंने ये makeup लुक क्रिएट किया है?
नहीं किया, ये मैंने अपने से, खुद से, अपने दिमाग से किया है। जो मुझे अच्छा लगता है मैं वही करती हूँ। एक बोलती है कि तू आई makeup सेम सेम वही उन्हीं का उठा के करती है। अब आप बताइए, मेरे आई makeup में उनके आई makeup में डिफरेंट होता है कि नहीं? अगर मुझे कुछ ऐसा आइडिया भी आता है और दी भी उसी तरीके से करती है तो मैं कभी वो नहीं करती, क्योंकि आप लोग बोलते तू कॉपी करती तू कॉपी करती है। और ऐसा नहीं कि मैं उसको सोच कर रखती हूँ कि मुझे ये आई makeup करना है, नहीं, जब मैं करने लगती हूँ तो मुझे लगता है हाँ इस तरीके से करना है करना, तो वो मेरे दिमाग में आता जाता है। इस तरीके से है मेरे साथ, और मैं किसी की कॉपी नहीं करती हूँ डियर। हम खुद, और एक बोलती है तू जब देखो तब उनका नाम लेती है, उनका नाम लेती है। अब ये बताइए, ऐसे कौन से यूट्यूबर हैं कि जिन्होंने किसी का नाम नहीं लिया है, जिन्होंने किसी का थंबनेल नहीं लगाया? बड़े से बड़े यूट्यूबर का नाम आप मुझे बता दीजिए कि किसी ने किसी बड़े यूट्यूबर का थंबनेल ना लगा के ना आगे बढ़े हो, या उन्होंने बड़े यूट्यूबर में भी, अभी अब मैं इस बात को नहीं उठाना चाहती, फिर भी बता रही हूँ, अभी प्रिया दी और एक थी जिनसे उनकी थोड़ी सी बहस हुई थी मेघा और दी के बारे में कुछ उन्होंने बोला था, दी ने उनको बोला, लेकिन बोला और साथ में उनका थंबनेल भी लगाया, तो सभी थंबनेल लगाते हैं। और एक मैं अभी एक है जो जिनके मिलियन सब्सक्राइबर होने वाले हैं, इससे पहले भी उन्होंने भी थंबनेल लगाया, वीडियो बनाई। हर यूट्यूबर अगर किसी के ऊपर कोई बात होता है तो मेरे अभी जो मेरे मेरे लिए कुछ बातें बोली गई थी, मेरी भी वीडियो बनी हुई है, मेरा भी थंबनेल लगा हुआ है, कई वीडियो बनी है मेरे नाम से, अच्छी भी बुरी भी। तो क्या ऐसा मैं उनको जाके बोलूं? ऐसा नहीं होता। ये YouTube प्लेटफॉर्म है यार, यहाँ पे सब ये सारी चीजें होती हैं। अगर एक यूट्यूबर यूट्यूबर के लिए नहीं खड़ा होगा, नहीं बोलेगा तो कौन बोलेगा? और थंबनेल जब किसी के लिए कोई बोलता है तो थंबनेल लगाता ही लगाता है। अगर कोई भी यूट्यूबर हो, बड़ा यूट्यूबर हो, तो किसी का इंस्पायर makeup लुक करता है तो थंबनेल लगाता है ना, लगाता है कि नहीं लगाता है? थंबनेल लगाकर ही बोलता है कि इनका इंस्पायर makeup लुक, वो चाहे तो अपना नाम, अपनी थम, अपना फोटो लगा दे, बोल दे इनका इंस्पायर makeup, लेकिन वो थंबनेल लगाते ये जरूरी होता है। अगर हम किसी के बारे में बोल रहे हैं तो थंबनेल लगाते ही लगाते हैं। और अभी जैसे उनको बोला गया था तो मैंने उस पर वीडियो बनाई, फिर जो दी ने बातें बोली थी फिर मैंने वीडियो बनाई कि ये वीडियो क्लियर मैंने इसीलिए लिखा, कोई सस्पेंस नहीं कि ये वीडियो दी तक प्लीज पहुंचा दीजिए, बहुत ही जरूरी है, ठीक है। उसमें मैंने कोई भी सस्पेंस नहीं रखा। फिर भी लोग बोल रहे हैं तो उनका नाम यूज करती है और ऐसा कर रही है, तू तू डर तू डर क्यों रही है, तूने उनके लिए ऐसे कुछ वीडियो बनाई हुई है, तुमने ऐसा किया, तुमने वैसा किया। यार अगर मैं डरती ना तो मैं वीडियो ना बनाती। हम सभी यूट्यूबर चाहते हैं कि दी इस पर रिस्पॉन्स करे, इसलिए हम लोगों ने ये सोचा था। लेकिन आप लोग उसको गलत वे में क्यों लेके चले जाते हो? हमेशा अच्छे वे में सोचा करो यार, अच्छा सोचा करो, सबके लिए अच्छा सोचा करो, क्यों ऐसा सोचते हो आप लोग? तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, तो ये सारी चीजें बंद कर दीजिए।
ऐसा मत करिए। हम लोग भी यूट्यूबर है तो हम लोग इंसान नहीं है क्या? हम लोगों को हर्ट नहीं होता है क्या आप लोग इस तरह की बातें आके करके चले जाते हो? और एक है जिनको मैंने ग्रुप में लिया था, मुझे तो उन, उनके ऊपर सोच के ही गुस्सा आ रही है। जब भी, जब देखो मैं कमेंट का रिप्लाई करती थी, ऐसा कोई इंस्टा पे बता दे कि मैं कमेंट का रिप्लाई नहीं करती जो मेरे चैट में है, और जिनको मैंने एक्सेप्ट नहीं किया तो उनका मुझे नहीं पता चलता कि कौन लड़की है कौन लड़का। तो मैं यहाँ पे क्लियर बता दूं कि मैं लड़कों लोगों का रिस्पॉन्स नहीं करती हूँ, जो बात है क्लियर है। तो अगर आईडी लड़कों के नाम से रहती है तो मैं रिप्लाई नहीं करती हूँ, मैं एक्सेप्ट नहीं करती हूँ। YouTube पे पता चल जाता है, जब वो कमेंट करते हैं तो बोल देते दी ये मेरे हस्बैंड की आईडी, मेरा नाम ये, ठीक है। लेकिन वहां पे हमको देखना पड़ता है कि कौन क्या है, तो इस वजह से मैं लड़कों का रिप्लाई नहीं करती, लड़कियों को करती। और हमेशा मैं करती थी, बीच में मेरा फोन खराब था, मैं रिप्लाई नहीं कर पा रही थी, मैं खुद इतनी परेशान थी। और एक मैडम आके बोल रही है, जिनको मैं इतना अच्छा मानती थी, मैंने कोलैब में भी उनको लिया था, वो आके बोल रही है उस वीडियो पर प्रिया दी वाले पे कि तु, तुम खुद ही तो रिप्लाई नहीं करती हो, आप बताओ, आप में से कोई ऐसा है जो बता सकता है मैं किसी के कमेंट का रिप्लाई नहीं करती हूँ, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई करती हूँ। लेकिन अगर ऐसे लोग आके बोलते यार तो मुझे तो हैरानी होती है आप लोगों की सोच पर। वहां पर मैंने ये नहीं बोला था कि दी रिप्लाई नहीं करती हैं, दी रिप्लाई करती हैं, जितना हो सकता उतना करती। अब ये बोलेंगे तुम्हें वो बता के करती हैं, हम यूट्यूबर जानते हैं कि हमसे जितना हो सकता उतना हम कोशिश करते हैं कि रिप्लाई कर दें। तो सेम चीजें उनके साथ भी है, मैंने देखा अधिक से अधिक वो कमेंट का रिप्लाई करती है, तो इसका मतलब यही हुआ ना कि वो कोशिश करती हैं। इतनी सी बात क्यों लेके इतना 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 ज्यादा खींचते हो ना आप लोग कि लोग परेशान हो जाते हैं। तो प्लीज ये सारी चीजें बंद कर दीजिए, आपसे रिक्वेस्ट है, सोच समझ कर किसी को कुछ बोला करिए। हम लोग भी इंसान हैं, यूट्यूबर इंसान होते हैं। आप लोगों के कमेंट के लिए एक कमेंट पे हम लोग वीडियो बना के रख देते हैं, एक कमेंट पे आप लोग बोलते हो हम लोग सब कुछ कर देते हैं, फिर भी आप लोग इस तरह की बातें रखते हो। तो प्लीज ये सारी हरकतें बंद कर दीजिए। आप लोग भी समझने की कोशिश करिए, कोई यूट्यूबर किसी की कॉपी करके आगे नहीं जा सकता, वो खुद की मेहनत से आगे जा सकता है।
चलो अच्छा रखो अब। चलो।
जब वो कुछ अपना खुद नया दिखाएगा तभी जाएगा, अगर सेम करेगा तो आगे कैसे जाएगा आप बताओ।
पानी लाओ भरा अपना चाय है।
तो आप ये मत बोलो कि हम लोग किसी की कॉपी करते हैं, हम खुद की मेहनत करते हैं। एक बोलते तू मेहनत करती नहीं, खुद का मेहनत करके दिखा। हम लोगों की मेहनत आपको नहीं दिखती है क्या? makeup हम दूसरों का चुरा के उठा के डाल देते हैं, लगाते हैं इतनी देर, दो दो तीन तीन घंटे इसमें बैठते हैं, वो मेहनत नहीं है क्या यार?
हो गया ना? हो गया? अरे यार इसमें अंदर गंदा गंदा निकलेगा तुम खाता का
हम लोगों की मेहनत आप लोगों को दिखती नहीं है। तो प्लीज प्लीज रिक्वेस्ट है आप लोगों से, ऐसा मत किया करिए।
हाँ। लाओ फोन देखो तुम।
बहुत मेहनत करते हैं हम सभी यूट्यूबर। तो प्लीज आगे से मैं I hope उम्मीद करूंगी कि आप लोग इस तरह की बातें नहीं रखेंगे, क्योंकि मैं आपको अभी प्यार से समझा रही हूँ डियर, प्लीज प्लीज रिक्वेस्ट है, तो समझिए हमारी मेहनत को, हमको समझिए।
चुप रहा। देखा।
बस इतना ही बोलना था आप लोगों से। तो आई होप आप लोग समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है।
हो गया?
तो बस अब मैं जा रही हूँ, अपना makeup रिमूव करूंगी, फिर आप लोगों से मिलूंगी दूसरे वीडियो में। Okay, bye bye.